नमस्ते दोस्तों, जय श्री राम। कैसे हैं आप सभी लोग? तो आज ज़्यादा मदद मैं आपकी लाइव स्कैल्पिंग में नहीं कर पाऊंगा, बट चूंकि मेरा ये व्यू रहता है कि आपको मार्केट कैसे चला, क्या चला, उसके ऊपर थोड़ा सा बातें बता देना। अब देखिए, पहले मैं शुरुआत ऐसे लोगों से करूंगा जो लोग इस मार्केट के अंदर, कल मेरे से कुछ लोगों ने सवाल पूछा था कमेंट में कि सौरभ भाई ये मार्केट ऐसे क्यों चल रहा है, मतलब एक मिनट में प्रॉफिट एक मिनट में लॉस, ऐसा क्यों हो रहा है। दोस्तों देखो, मैं आपको बताता हूँ। अगर आप वीडियो मेरी देखते आए हो, आप देखो कि इस समय मार्केट क्या कर रहा है। जहां पर मार्केट को बाइंग लगता है वहां से मार्केट बहुत रैपिड भागता है, जहां पर मार्केट को सेलिंग जोन होता है वहां से बहुत तेज गिरता है। अब मार्केट के अंदर फियर क्या क्या है और पॉजिटिव क्या क्या है वो आपको पता है, वो मैं रिपीट आज नहीं करूंगा। बट मैं आपको एक एक सलाह देता हूं कि जैसे आप जब भी कोई Trading करो, मैं कहता हूं आप 10 बजे सो के उठो, 11 बजे सो के उठो, 12 बजे सो के उठो, कोई दिक्कत नहीं है। आप रैंडम कहीं भी प्लान मत करो घुसने का, कहीं भी मत करो घुसने का प्लान। सुबह से आज मार्केट मुझे क्या दिखा जब मैं आया ट्रेड करने, तो मैंने कल आपको वीडियो बता के बताया भी था कि अगर market flat to gap up खुलता है तो एक बार सेल राउंड आपको दिखेगा, वो दिखा। उसके बाद मैंने मार्केट के अंदर एक बैंक निफ्टी का शुरुआत में सबसे पहले मैंने क्या किया था, मैं आपको दिखाते चल रहा हूँ, एक एक चीज़ आप देखते चलना। सबसे पहले जो शुरुआत में मैंने पोजीशन बनाई थी वो मैंने बनाई थी बैंक निफ्टी के अंदर। <clears throat> बैंक निफ्टी के अंदर मैं थोड़ी हैवी क्वांटिटी पंच किया था, लेकिन मेरा ये प्लान पूरी तरीके से फेल होते हुए दिख रहा था। क्यों? सबसे पहले आज मैंने बैंक निफ्टी के अंदर क्या किया, यहां पर मैंने एक ट्रेड प्लान किया था इस जोन पर कि मार्केट का एक ये ब्रेकआउट जोन है, इस ब्रेकआउट पे मैं मार्केट के अंदर ट्रेड करूंगा। मैंने यहां कहीं पर एक ऑर्डर भी पंच किया था। उसके बाद मार्केट सडनली ऊपर गया, मेरे को प्रॉफिट भी दिखाया बीस बाईस हजार का, लेकिन जब मार्केट टर्न, टर्न अराउंड किया तो मेरे दिमाग में एक सवाल उठा, जो मैं कहता रहता हूं कि आप भी ये चीजें अपने आप से पूछते रहिए कि क्या ऐसा नहीं हो सकता कि मार्केट यहाँ पर जो ब्रेकआउट दिखा रहा है, चूंकि मार्केट काफी नीचे से ऊपर है, तो जो बड़ा प्लेयर है वो ये सोच रहा हो कि एक बार ब्रेकआउट इन लोग को दिखा दे, रिटेलर घुस जाए, उसके बाद मैं प्रॉफिट बुकिंग कर लूंगा। तो मैंने क्या किया, अपनी गलती को एक्सेप्ट किया, मैं लड़ा नहीं मार्केट से। मेरा बीस पच्चीस हजार का प्रॉफिट जो था वो तुरंत जीरो हो गया और मैंने इसको सडनली काट लिया दो पॉइंट के प्रॉफिट पे, है ना। अभी भले ये 575 चल रहा है, आप देखो दोस्तों, ये चीज मत देखो कि काटा आपने 554 पे होल्ड कर लेता। जब तक आपको कॉन्फिडेंस नहीं आएगा तब तक आप नहीं होल्ड कर पाएंगे कोई भी पोजीशन, ये बात याद रखिए। मुझे कॉन्फिडेंस क्यों नहीं आया? क्योंकि मार्केट ने यहां पर सडनली क्या किया था, एक बहुत बड़ा ट्रैप बनाया था। उसके बाद मार्केट देखो नीचे भी गया। अभी <clears throat> आपको दिख रहा है कि 575 है, लेकिन जब मैं ट्रेड कर रहा था, मैं आज मोबाइल से बहुत सारा ट्रेड किया हूं क्योंकि मैं बाहर था, एक ज़मीन का काम था, वहां के लिए मैं थोड़ा गया हुआ था। अभी अभी जस्ट आया हूं, नहा धो के मैंने सोचा कि वीडियो बना देते हैं, क्योंकि मिस हो जाएगा तो फिर शाम हो जाएगा, तो मार्केट एनालिसिस की वीडियो भी नहीं डाल पाऊंगा, ना मैं क्रिप्टो की वीडियो डाल पाऊंगा, तो उसमें सब मैटर मेसअप हो जाता है, तो इसलिए मैंने सोचा अभी डाल देते हैं। तो फिर मैं यहाँ पर वो पोजीशन अपनी काटा और काटने के तुरंत बाद मैंने एक छोटा सा पुट के अंदर ट्रेड का प्लान किया, that is pure scalping, क्योंकि आपको पता है कि मैं एक्सपायरी वाली ट्रेड को होल्ड बिल्कुल नहीं करता हूं। तो इसमें पांच पॉइंट में मेरे को छत्तीस हज़ार रुपये मिल गए, तो थोड़ा प्रॉफिट अच्छा चला। लेकिन अगेन मेरे दिमाग में तो यही था यार कि मार्केट के अंदर कोई तो एक ढंग का काम किया जाए, कोई तो बड़ा प्रॉफिट लेने का काम किया जाए। तो फिर मैं तीसरा ट्रेड लेता हूं आज दिन का, और वही मेरा लास्ट ट्रेड होता है, that is Nifty का ट्रेड। अब देखिए भाई साहब, निफ्टी का ट्रेड कैसे मैंने लिया हूं। जैसे निफ्टी का चार्ट आप बैंक इस वाले में देख लीजिए, तो जब मार्केट ने पहले, जब मार्केट यहां पर था, मैं यहां बैंक निफ्टी लेकर गलती कर दिया था, जब मार्केट अगेन इसको ब्रेकआउट किया, तब मुझे ऐसा, मैं अपने आप से भी पूछा और आप भी अपने आप से ये सवाल कर सकते हो, एक बार ऊपर गया मार्केट, यहां पर नीचे आया, तो इतनी देर में आपको क्या लगता है कि अगर इतनी देर में मार्केट में कोई रिटेलर इस ब्रेकआउट को देख कर आया होगा, इस जोन के ब्रेकआउट को देख के आया होगा, क्या उसका एसएल नहीं गया होगा? हंड्रेड एंड टेन परसेंट उसका एसएल निकल गया होगा मार्केट से। उसके बाद क्या ऐसी कमजोरी रही या क्या ऐसी जरूरत रही कि मार्केट अगेन ब्रेकआउट कर रहा है, तो कहीं ना कहीं बायर यहां पर आएंगे ही आएंगे। फिर मैंने इस ब्रेकआउट पर एक निफ्टी का लास्ट ट्रेड लिया और इसमें भी मैंने फोर्टी नाइन थाउजेंड के आसपास का प्रॉफिट जो है वो कर लिया। और यहीं पर जो दिन है वो मेरा एंड होता है, यानी सत्तासी हज़ार के आसपास का जो प्रॉफिट है मेरा, वो मेरा काम हो गया। अब इससे ज़्यादा प्रॉफिट करना भी नहीं मेरे को, ना इससे ज़्यादा मुझे प्रॉफिट की लालसा है। होप करता हूं कि आज छोटी वीडियो भले है, लेकिन आपको एक बात समझ में आई होगी कि मार्केट के अंदर गलतियां कैसे पहचानें और अगर गलत हो जा रहे हो तो उसके ऊपर किस तरीके से आपको निर्णय लेना है। मैं ज़्यादा ट्रेड करता भी नहीं हूं, आपको पता है कि आजकल मैं इंडियन मार्केट में बहुत कम ट्रेड करता हूं। इस समय मेरा सबसे ज़्यादा फोकस है गोल्ड मार्केट और क्रिप्टो मार्केट। तो गोल्ड मार्केट, क्रिप्टो मार्केट अगर आप देखते आए होगे तो आपको समझ में आता होगा। और मेरा काम है बस मैं इंडियन मार्केट में आपको एडुकेट करने के लिए जो स्कैल्पिंग करता हूँ वही करता हूँ। इंडियन मार्केट में मेरा एक समय था, मैं आपको बताता हूँ, मैक्सिमम ट्रेड मैं इंडियन मार्केट में करता था, यानी सुबह बैठता था नौ बजे तो उठता था मैं रात साढ़े तीन बजे, तीन पंद्रह पे। लेकिन मैंने इस चीज़ को पूरी तरीके से अपनी ज़िंदगी से निकाल दिया है। और आपको एक बात बताता हूँ, फैक्ट बात बताता हूँ, विश्वास मानिए कि जब से मैंने ये, ये वाली धारणा अपनाई है ना कि भैया मेरे को इंडियन मार्केट में एक ट्रेड, दो ट्रेड, तीन ट्रेड पंच करना है, एक घंटे, दो घंटे, तीन घंटे के लिए बैठना मार्केट के अंदर, तब से आप विश्वास मानिए मेरा जो टेंशन है और जो मेरा प्रॉफिट है वो घर पर आने लगा। नहीं तो बेसिकली होता क्या था कि जैसे अभी अस्सी सत्तासी हज़ार का प्रॉफिट है, तो मान लो मैं यहाँ पर कुछ लालच आ गया, फोमो आ गया, एक ट्रेड और किया, ये पचासी हज़ार से पचास हज़ार हो गया, फिर पचास हज़ार को और पचासी हज़ार बनाने के लिए फिर एक ट्रेड किया। चार्जेस इतना ज़्यादा मैं पे कर देता था कि जो प्रॉफिट रहता था, दस लाख का प्रॉफिट है महीने का, पंद्रह लाख का प्रॉफिट है महीने का, तो तीन लाख रुपए का चार्ज है, चार लाख रुपए का चार्ज है। तो अल्टीमेटली मैं अपने ब्रोकर को अमीर बनाने के लिए नहीं बैठा हूँ या गवर्नमेंट को अमीर बनाने के लिए नहीं बैठा हूँ। तो उस दिन से मैंने डिसाइड किया, जब से क्रिप्टो करने लगा, गोल्ड करने लगा, क्योंकि वहाँ पर मार्केट इतना मस्त तरीके से काम करता है, इतना अच्छे तरीके से काम करता है कि वहाँ पर कुछ सोचना नहीं पड़ता है। मैं अभी बहुत सारा प्लान कर रहा हूँ आप लोगों के लिए जो लोग क्रिप्टो और गोल्ड में ट्रेड कर रहे हैं। जस्ट थोड़ा टाइम लगेगा, मैं कुछ इंट्रोड्यूस करूँगा जल्दी ही, उसके बाद मैं आपको बताऊँगा, दिखाऊँगा। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। और दोस्तों प्लीज़ आज का मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि जो हम लोगों ने कल एनालिसिस किया था उसके बेसिस पर आपने जो पुट का ट्रेड लिया होगा, उसके बाद जब ब्रेकआउट का जो साइकोलॉजी भी मैंने आपको यहाँ पर समझाया कि क्या ऐसी मजबूरी रही होगी कि मार्केट नीचे आके रिकवर करके फिर यहाँ पर ब्रेकआउट किया, तो क्या आपको समझ में आ रहा है कि पैटर्न को कैसे आइडेंटिफाई करें और किस तरीके से पैटर्न काम करता है, वो भी ज़रूर मुझे बताइए। साथ ही साथ में दोस्तों कमेंट ज़रूर करिएगा। मैं कोशिश करूँगा कि अपने टाइमिंग को, देखिए मैं नौ बजे सुबह उठ नहीं पाता हूँ, ठीक है, मैं सही बता रहा हूँ। तो जब मैं नौ बजे उठता नहीं हूँ तो आजकल ग्रुप में भी आप अपडेट देख रहे होगे ग्यारह बजे बारह बजे मिल रहा होगा आपको, तो उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ, मैं कुछ जल्दी ही कुछ इसका निवारण करूँगा। तो जब मैं नौ बजे नहीं उठता हूँ तो उठता हूँ दस बजे, साढ़े ग्यारह बजे, तो कोई काम रहता है तो फटाफट चाय पाय पिए, नहाए धोए निकल गए, ठीक है। फिर आए, कभी कभार रूम पे रहता हूँ तो पूरा ट्रेड रिकॉर्ड कर देता हूँ, कभी कभी नहीं ट्रेड रिकॉर्ड कर पाता हूँ। बट मेरा जो मानना है कि आपकी लर्निंग जो है सॉलिड होनी चाहिए। और देखो जो स्कैल्पिंग मैं करता हूँ, जिस तरीके से मैं स्कैल्पिंग करता हूँ, बहुत बढ़िया स्कैल्पिंग आप भी कर सकते हो। सीख के समझ के करोगे पैसा बनेगा, तुक्का मारोगे पैसा नहीं बनेगा। तो अगर आपको लगता है कि नहीं सौरभ भाई फ्री में सिखाओ मुझे, तो नीचे हमने एंजल और धन दोनों का लिंक दिया है, आप किसी एक में अकाउंट ओपन करके हमारे मेल आईडी पर हमें भेज सकते हो। पहला ट्रेड करने के बाद उसके बाद हम आपको स्कैल्पिंग ग्रुप में ऐड कर देंगे, ठीक है। और तब तक के लिए thank you so much. Scalping course में अपडेट ऐड कर देंगे, आप कोर्स पढ़ो समझो। तब तक के लिए धन्यवाद आपका वीडियो देखने के लिए, आपके प्यारे कमेंट की आशा रहेगा मुझे। Bye bye, have a great day, जय श्री राम।